नमस्कार दोस्तों, GENERAL LINE'S में आप सभी का स्वागत है। ये भारतीय इतिहास का घटना चक्र का हल प्रश्न पत्र है। इसमें जो आधुनिक भारतीय इतिहास में उसमें भारत का संवैधानिक विकास, तो उसके नोट्स और क्वेश्चंस को देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ब्रिटिश सरकार ने कंपनी में व्याप्त भ्रष्टाचार एवं कुप्रशासन को दूर करने के लिए 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया। तो ये वहाँ से स्टार्ट होता है जहाँ से सबसे पहले रेगुलेटिंग एक्ट आया था ना, जब क्लाइव आया, क्लाइव के बाद फिर जब इन्होंने देखा कि अब हम भारत पर शासन कर सकते हैं, व्यवस्थाएं हो चुकी हैं, तो इन्होंने फिर क्या किया, एक्ट लाना स्टार्ट किया कि कैसे शासन करना है। तो धीमे धीमे फिर एक्ट की रूपरेखा बदलती गई, उसमें जो प्रावधान हैं वो बदलते गए उनकी ज़रूरत के हिसाब से। तो सबसे पहला कौन आया था? सबसे पहला आया था 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट, ठीक है, ठीक है। इसके तहत मद्रास एवं बम्बई प्रेसिडेंसियों को कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया। पहले क्या था कि तीनों अलग थी, मद्रास अलग थी, बम्बई अलग थी और बंगाल अलग थी, तीन प्रेसिडेंसी थी। तो अब इन्होंने क्या किया कि मद्रास और बम्बई को कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया। बंगाल के गवर्नर को अब अंग्रेजी क्षेत्रों का गवर्नर जनरल कहा गया, ठीक है। पहले क्या था, पहले सभी के गवर्नर अलग थे, मद्रास का अलग है, बंगाल का अलग है और बम्बई का अलग है। अब क्या किया, दो को तो इसके अंतर्गत कर दिया ना बंगाल के, तो अब केवल एक हो गया, तो बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन हो गया हर चीज़, ठीक है। तो अब क्या हुआ, बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल जो बना वो कौन था, वारेन हेस्टिंग्स बना, ठीक है, वारेन हेस्टिंग्स बनाया गया इन्हें। इसके बाद रेगुलेटिंग एक्ट का उद्देश्य क्या था, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की गतिविधियों को ब्रिटिश सरकारी निगरानी में लाना था। रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के द्वारा सर्वप्रथम कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। तो एक चीज़ हम लोग गवर्नर जनरल पढ़ चुके हैं इसके तहत। सेकंड क्या हुआ कि कलकत्ता में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। इसमें एक मुख्य न्यायाधीश और तीन अन्य न्यायाधीशों की व्यवस्था की गई। इस सर्वोच्च न्यायालय को सामान्य न्यायालय एवं देश के विधि के न्यायालय, नौसेना विधि के न्यायालय और धार्मिक न्यायालय के रूप में कार्य करना था। यह उच्चतम न्यायालय 1774 में गठित किया गया और एलिजा इम्पे इसके मुख्य न्यायाधीश। तो मुख्य न्यायाधीश कौन बनाए गए, इम्पे बनाए गए। और इसके अलावा भी तीन और जो न्यायाधीश थे वो कौन-कौन थे, इम्पे थे। इसके अलावा चैम्बर्स, स्टेफन सीजर ली मेस्टर और जॉन हाइड, तो तीनों हैं। अच्छा, याद करने के लिए आप लोग कर सकते हैं कि देखिए ज़्यादातर एक मतलब कोई भी होता ना उसको रिलेशन में बना लो तो उससे थोड़ा इजी हो जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट था, सुप्रीम कोर्ट में क्या होते हैं, चैम्बर होते हैं ना, तो चैम्बर से याद कर लीजिए कि एक न्यायाधीश का नाम चैम्बर्स है, सेकंड कौन है, मास्टर, तो ली मास्टर, तो आप लॉ मास्टर भी कह सकते हैं या बैरिस्टर भी कर सकते हैं। तो उससे थोड़ा सा रिलेटेड करके हो सकता है, थोड़ा हाँ ऑड है, लेकिन याद करने के लिए, एक रिलेशन बनाने के लिए थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा चलता है। जॉन हाइड, हाइड तो हाई से हाई कोर्ट, तो इससे थोड़ा सा आप रिलेटेड करके इन तीनों के नाम याद कर लीजिए, क्योंकि इसमें नहीं, स्टेट वाले में नहीं तो पीजीटी, टीजीटी और जो नेट का पेपर है हिस्ट्री का, उसमें ये क्वेश्चन आते हैं, उसमें ये तीनों के भी नाम पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इम्पे थे और उसके बाद चैम्बर्स थे और स्टेफन सीजर ली मैस्टर थे एंड जॉन हाइड, ठीक है। सत्रह सौ छियासी ईस्वी में एक अधिनियम, अब इसके बाद एक और लाया गया, सत्रह सौ छियासी में एक अधिनियम लाया गया, ब्रिटिश संसद के सम्मुख इस भावना से रखा गया ताकि कॉर्नवालिस को भारत के गवर्नर जनरल का पद स्वीकार करने के लिए मना लिया जाए। एक्चुअली कॉर्नवालिस उस टाइम अमेरिका में थे, ठीक है। अमेरिका से अब जब यहाँ पे स्थिति गड़बड़ हो रही थी तो उन्हें अमेरिका से यहाँ लाया गया था, ठीक है। वह गवर्नर जनरल तथा मुख्य सेनापति दोनों की शक्तियाँ लेना चाहता था। नए अधिनियम के अनुसार यह सब स्वीकार हो गया और उससे विशेष व्यवस्था में अपनी परिषद के निर्णयों को रद्द करने और अपने निर्णयों को लागू करने का अधिकार दे दिया, ठीक है। तो सत्रह सौ छियासी में लाया गया था एक और एक्ट, ठीक है। तो सत्रह सौ छियासी नहीं, सत, हाँ सत्रह सौ छियासी में। इसके बाद कॉर्नवालिस जिला कलेक्टरों को अधिक शक्तिशाली नहीं बनने देना चाहता था, ठीक है। जिला कलेक्टर की उसने शक्तियाँ भी थोड़ी सी कम कर दी थी। इसके अलावा उसने जो दरोगा का पद है जो उस टाइम पुलिस में, उसको बड़ा मजबूत बना दिया था और उसने शक्ति के पृथक्करण सिद्धांत को अपनाया कॉर्नवालिस ने। ईस्ट इंडिया कंपनी ने के भारतीय व्यापार के अधिकार को चाय एवं चीन के साथ व्यापार के अतिरिक्त 1813 के चार्टर, अच्छा इसके पह, इसके बीच में भी सत्रह सौ चौरासी में इसमें नहीं लिखा इन लोगों ने, सत्रह सौ चौरासी में एक पिट्स इंडिया एक्ट भी लाया गया था, ठीक है। तो यदि थोड़ा सा लक्ष्मीकांत हो किसी के आप लोगों के पास, तो उसमें से आप एक जो इसका हिस्ट्री का एक्ट का एक्ट वाला है तो उसको देख लेना, ठीक है। तो पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी में भी लाया गया था। फिर उसके बाद ये जो नब्बे में लाया गया, उसके बाद ये हो गया कि हर बीस वर्षों में आएगा, तो अठारह सौ तेरह में आया। अठारह सौ तेरह तेरह के चार्टर एक्ट द्वारा समाप्त किया गया किसका, ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार। केवल उसमें किसको छोड़ दिया, चाय और चीन के साथ व्यापार को, ठीक है। और इसके द्वारा कंपनी को अगले बीस वर्षों के लिए भारतीय प्रदेशों और राजस्व पर नियंत्रण का अधिकार दे दिया गया। चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह के द्वारा भारत में शिक्षा पर कंपनी को एक लाख रुपए वार्षिक खर्च करने का प्रावधान दिया गया। ये इंपॉर्टेंट है कि कितने रुपए दिए गए थे खर्च करने के लिए, एक लाख रुपए दिए गए थे वार्षिक खर्च।
फिर इसके बाद ये भी हुआ, ये जो पैसे आए थे एक लाख रुपए, इनमें ये हुआ कि अब किस टाइप की शिक्षा हो, तो ये एक लाख रुपए कम से कम 1833 तक बहस होती रही इन पे कि शिक्षा किस टाइप की हो उसमें लगाया जाए। उदार जो उदारवादी और ये मैकाले, मैकाले की, मैकाले की एक ग्रुप था और सेकंड ग्रुप वॉरेन, वॉरेन हेस्टिंग्स और विलियम जोन्स, इन सब का था कि प्राच्यवादी और आधुनिक वाला, तो इसमें विवाद हो गया, ठीक है। तो फिर बाद में 1833 में उस चीज़ को क्लियर किया गया और फिर मैकाले का मिनट्स आया जो, ठीक है। तो चार्टर एक्ट 1833 द्वारा कंपनी के सभी वाणिज्यिक अधिकार समाप्त कर दिए गए। अब 1833 का जो एक्ट आया था तो अभी तो चाय और चीन पे दे, दे दिया था ना, 1813 में बचा दिया था, तो उसको भी हम लोगों ने ख़त्म कर दिया तथा उसे भविष्य में केवल राजनीतिक कार्य ही करने थे कंपनी को, ठीक है। इस अधिनियम द्वारा बंगाल का गवर्नर जनरल अब समूचे भारत का गवर्नर जनरल बन गया। अब देखिए अभी तक क्या था, वारेन हेस्टिंग्स 1773 का जो लाया गया था तो उसमें बंगाल का गवर्नर जनरल था। अब क्या कर दिया, 1833 के एक्ट से अब भारत का गवर्नर जनरल बनने लगा और सबसे पहले कौन बने, वारेन हेस्टिंग्स बने, ठीक है। इस अधिनियम द्वारा कानून बनाने के लिए गवर्नर जनरल की परिषद में एक कानूनी सदस्य चौथे सदस्य के रूप में सम्मिलित कर लिया गया, तो एक और सदस्य बढ़ा दिया गया। चौथा सदस्य कौन था, कानूनी सदस्य, विधि सदस्य। वह सदस्य भारतीय नहीं बल्कि अंग्रेज होना था। सर्वप्रथम मैकाले को विधि सदस्य के रूप में परिषद में शामिल किया गया। 1853 के चार्टर एक्ट में, अब इसमें 1853 के एक्ट की बात कर रहे हैं तो इसमें क्या था, यह व्यवस्था की है कि नियंत्रण बोर्ड तथा उनके अन्य पदाधिकारियों का वेतन सरकार निश्चित करेगी, परंतु धन कंपनी देगी, ठीक है। डायरेक्टरों की संख्या 24 से घटाकर 18 कर दी गई। इसमें 6 क्राउन द्वारा मनोनीत किए जाने थे। इसमें प्रावधानित था कि नियुक्तियां अब प्रतियोगी परीक्षाओं द्वारा की जाएंगी, जिसमें किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। 1858 के भारत सरकार अधिनियम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 द्वारा भारतीय प्रशासन का नियंत्रण कंपनी से छीनकर ब्रिटिश क्राउन को सौंप दिया। ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो हुई उसके बाद तत्कालीन उस प्रभाव को देखते हुए आ, मैंने एक और एक्ट लाया गया, कौन सा, भारत सरकार अधिनियम। और इसमें मेन सबसे जो बड़ा निर्णय लिया गया कि अब कंपनी का बिल्कुल भी जो हस्तक्षेप था या जो भी उसका वो था सब हटा दिया गया और अब सीधे जो सत्ता थी वो किसके हाथों में चली गई, क्राउन के हाथों में, ठीक है। अब महारानी जो थी वो संभालेंगी। अब क्या हुआ, अब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल के समस्त अधिकार भारत सचिव को सौंप दिए गए। एक नया पद बनाया गया भारत सचिव का। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल अब तक चल रहे थे उनको समाप्त करके भारत सचिव का जो पद था भारत सचिव बनाया गया, उसको ये अधिकार दे दिए गए पूरे, ठीक है। इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 के द्वारा गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने का दिया गया, ठीक है। क्या अध्यादेश जारी। अच्छा, जो, जो कॉर्नवालिस के समय लाया गया था सत्रह सौ छियासी में, वो वीटो का अधिकार दिया गया था उसमें, ठीक है। और अठारह सौ इकसठ में क्या मिला? गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने का अधिकार मिल गया, ठीक है। ये अध्यादेश अधिकाधिक छः माह तक लागू रह सकते थे। अठारह सौ इकसठ के भारतीय परिषद अधिनियम द्वारा वायसराय की परिषद को कानून बनाने की शक्ति प्रदान की गई। इसके तहत लॉर्ड कैनिंग के विभागीय प्रणाली की शुरुआत की। उस टाइम लॉर्ड कैनिंग थे, क्या की इन्होंने? विभागीय प्रणाली की शुरुआत की। लॉर्ड कैनिंग ने भिन्न भिन्न सदस्यों को अलग, अच्छा यहाँ से एक और चीज़, गवर्नर जनरल वायसराय कहला कहलाने लगा। तो फर्स्ट वायसराय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग थे, ठीक है। लॉर्ड कैनिंग ने भिन्न भिन्न सदस्यों को अलग अलग विभाग सौंपकर एक एक प्रकार से मंत्रिमंडलीय व्यवस्था की नींव डाली, ठीक है। इस व्यवस्था के अनुसार प्रशासन का प्रत्येक विभाग एक व्यक्ति के अधीन होगा। भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ के द्वारा कानून बनाने के लिए वायसराय की कार्य कार्यकारी परिषद में न्यूनतम छः और अधिकतम बारह अतिरिक्त सदस्यों की नियुक्ति से उसका विस्तार किया गया। इन्हें वायसराय मनोनीत करेगा और वे दो वर्ष तक अपने पद पर बने रहेंगे। इनमें से न्यूनतम आधे सदस्य गैर सरकारी होंगे। इस अधिनियम के अनुसार बम्बई और मद्रास प्रांतों को अपने लिए कानून बनाने और इसमें संशोधन करने का अधिकार पुनः दे दिया गया, ठीक है। अभी तक तो बंगाल के अधीन थे हर चीज़, अब क्या कर दिया गया? पुनः इन लोगों को अधिकार दे दिया। तथापि इन प्रांतीय परिषदों द्वारा बनाए गए कोई भी कानून उस समय तक वैध नहीं माने जाएंगे जब तक कि गवर्नर जनरल की अनुमति ना प्राप्त कर ले, ठीक है। बॉम्बे, मद्रास और कलकत्ता में उच्च न्यायालयों की स्थापना का एक अधिनियम आया। ब्रिटिश संसद द्वारा पारित अठारह सौ इकसठ ईस्वी के भारतीय उच्च न्यायालय अधिनियम के तहत अठारह सौ बासठ में स्थापना की गई। भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के अनुसार विधानमंडलों के सदस्यों के अधिकार दो क्षेत्रों में बढ़ा दिए गए थे। अच्छा, जो अठारह सौ बानवे में आया उसमें अब विधानमंडल में जो सदस्य थे उनके अधिकार बढ़ाए गए। क्या कि बजट पर वो अपने विचार प्रकट करने का अधिकार दे दिया, लेकिन प्रस्ताव नहीं रख सकते थे और सदन में जो मत था मत भी नहीं दे सकते, मत विभाजन करने का अधिकार नहीं था उन्हें, ठीक है। सार्वजनिक हित के मामलों में छः दिन की सूचना देकर प्रश्न पूछने का भी अधिकार दिया गया। अब प्रश्न पूछ सकते हैं, ठीक है। अब जरूरी नहीं है कि वो उत्तर दें या ना दें, ये इसने बस प्रश्न पूछने का अधिकार मिल गया, अपने विचार प्रकट करने का अधिकार मिल गया बजट पर। भारत में ब्रिटेन के सभी संवैधानिक प्रयोगों में सबसे कम समय तक उन्नीस सौ नौ का इंडियन काउंसिल एक्ट चला, ठीक है। ब्रिटेन के सभी संवैधानिक प्रयोगों में सबसे कम समय तक उन्नीस सौ नौ का इंडियन काउंसिल एक्ट चला। रैमजे मैकडॉनल्ड के शब्दों में ये सुधार प्रजातंत्रवाद और नौकरशाही के मध्य एक अधूरा और अल्पकालीन समझौता था। चैम्सफोर्ड ने, अच्छा ये उन्नीस सौ नौ वही है, पृथक विभाजन सांप्रदायिक विभाजन वाला, ठीक है। मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड ने वर्ष उन्नीस सौ अठारह में प्रस्तुत अपनी रिपोर्ट में अनुशंसा की थी कि प्रशासन में भारतीयों की भागीदारी बढ़नी चाहिए, बढ़ानी चाहिए, ठीक है।
रिपोर्ट में यह भी अनुशंसा की गई कि सिविल सेवा परीक्षा इंग्लैंड एवं भारत में एक साथ आयोजित की जानी चाहिए। उच्च भारतीय सिविल सेवा के एक तिहाई पद भारतीयों के लिए आरक्षित होना चाहिए। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की संस्तुति के आधार पर वर्ष 1922 में सिविल सेवा परीक्षा इंग्लैंड और भारत में एक साथ आयोजित की गई, ठीक है। कब की गई एक साथ? 1922 में की गई। एचिसन आयोग ने अठारह सौ सतासी में प्रस्तुत अपनी रिपोर्ट में यह अनुशंसा की थी कि सिविल सेवा परीक्षा इंग्लैंड एवं भारत में एक साथ नहीं आयोजित की जानी चाहिए। ये किसने बोला था? एचिसन आयोग बना था अठारह सौ सतासी में, तो उसने बोला था कि इंग्लैंड और भारत में एक साथ आयोजित नहीं होनी चाहिए, ठीक है, परीक्षा। 20 अगस्त 1917 के सुधारों की घोषणा को तत्कालीन भारत सचिव एडविन मॉन्टेग्यू के नाम पर मॉन्टेग्यू घोषणा के नाम से जाना जाता है। तो 20 अगस्त 1917 के 1917 के सुधारों की घोषणा जो थी तो उसको क्या बोला जाता है? मॉन्टेग्यू घोषणा, ठीक है। तत्कालीन भारत सचिव एडविन मॉन्टेग्यू और वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट भारतीय परिषद अधिनियम 1919 का आधार बनी थी, ठीक है। तत्कालीन भारत सचिव एडविन मॉन्टेग्यू और वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट भारतीय परिषद अधिनियम 1919 का आधार बनी। भारत में प्रांतों का द्वैध शासन प्रारंभ हुआ। इसमें क्या हुआ? भारत में प्रांतों में द्वैध शासन हो गया इस टाइम, ठीक है, 1919 में। फिर 1935 का जब एक्ट आता है ना, तो केंद्र में द्वैध शासन का हो गया था, ठीक है। और वर्ष 1919 में प्रारंभ किया गया। अच्छा, जो 1919 का अधिनियम आया था, इसमें पहली बार उत्तरदायी शासन शब्दों का स्पष्ट प्रयोग किया गया। क्या किया गया? उत्तरदायी शासन। इस अधिनियम के तहत प्रांतों में विषयों को आरक्षित एवं हस्तांतरित दो भागों में बांटा गया। यह 1919 में ही हुआ था। कौन कौन दो विषय हुए? आरक्षित थे और हस्तांतरित थे, ठीक है। इनमें हस्तांतरित विषयों को प्रशासन विधायिका के चयनित सदस्यों को सौंपा गया, जबकि आरक्षित विषय गवर्नर की कार्यकारिणी के पास ही रहे। ये बाद में विवाद का भी रहा, क्योंकि जो हस्तांतरित विषय बनाए गए थे उसमें इतना ज़्यादा अधिकार नहीं दिया गया और विषय भी कुछ ऐसे थे कि जो मेन मेन थे वो सब गवर्नर के हाथों में थे, ठीक है। 1926 में भारत में एक लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। कब किया गया? 1926 में। वर्ष 1935 में अधिनियम के तहत लोक सेवा आयोग के स्थान पर संघीय लोक सेवा आयोग का गठन हुआ। तो अभी तो लोक सेवा आयोग चल रहा था 1926 से, अब 1935 में जो संघीय लोक सेवा आयोग का गठन हुआ। वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में संघीय लोक सेवा आयोग ने ब्रिटिश लोक सेवा आयोग से स्वतंत्र परीक्षा आयोजित करना प्रारंभ किया। तो स्वतंत्र परीक्षा ब्रिटिश आयोग से कब की गई? उन्नीस सौ सैंतीस में। वर्ष 1950 में संविधान के लागू होने के बाद संघीय लोक सेवा आयोग एफपीएससी का नाम बदलकर संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी कर दिया गया। वर्ष 1935 के अधिनियम द्वारा सर्वप्रथम भारत में संघात्मक सरकार की स्थापना का प्रावधान किया गया, ठीक है।
1935 के इस संघ को ब्रिटिश प्रांतीय ब्रिटिश भारतीय प्रांतों, कुछ भारतीय रियासतों जो संघ में शामिल होना चाहती थी को मिलाकर बनाया गया था। ठीक है, इस अधिनियम के द्वारा प्रांतों में द्वैध शासन समाप्त कर प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की गई एवं केंद्र में द्वैध शासन लागू किया गया। ठीक है, वर्ष उन्नीस अभी तक वही चीज़ प्रांतों में चल रहा था तो वो समाप्त कर दिया गया और अब केंद्र में हो गया। वर्ष 1935 के भारत सरकार अधिनियम द्वारा प्रांतों को दोहरे शासन के स्थान पर उत्तरदायी शासन मिल गया तथा आरक्षित एवं हस्तांतरित विषयों में भेद समाप्त हो गया। गवर्नरों को आरक्षित तथा बचाव की संज्ञा के अधीन व्यक्तिगत निर्णय और विवेकाधीन शक्तियों का प्रयोग करने का अधिकार दे दिया गया। साथ ही गवर्नर को अध्यादेश जारी करने का भी अधिकार दे दिया गया। इस अधिनियम द्वारा सांप्रदायिक तथा वर्गीय मतदाता मंडलों का विस्तार हुआ और मुसलमान, सिख, यूरोपीय, भारतीय ईसाई, एंग्लो इंडियन, भारतीय मुसलमान आदि को पृथक पृथक प्रतिनिधित्व मिला। ठीक है, किस किस को? आ, मुसलमान थे, सिख थे, यूरोपीय थे, भारतीय ईसाई थे, एंग्लो इंडियन और भारतीय मुसलमान। भारत का वर्तमान संवैधानिक ढांचा बहुत ब, कुछ वर्ष 1935 के अधिनियम पर आधारित था। वर्ष 1935 के मुख्य उपबंध क्या क्या थे? तो एक तो सबसे पहले था क्या, संघात्मक सरकार की स्थापना था। ठीक है, संघात्मक सरकार की स्थापना, केंद्र में द्वैध शासन, प्रांतों में द्वैध शासन के स्थान पर स्वायत्त शासन की स्थापना, द्विसदनीय केंद्रीय विधानमंडल, ठीक है, प्रांतीय शासन व्यवस्था, प्रांतीय विधानमंडल, केंद्र एवं प्रांतों में शक्तियों का विभाजन और फेडरल न्यायालय की स्थापना। ठीक है, अब वर्ष 1935 के अधिनियम के बारे में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं। क्या बोला था जवाहरलाल नेहरू ने? 1935 के अधिनियम के लिए बोला था कि एक कार है ये जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं। जवाहरलाल नेहरू वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस से चौंसठ तक भारत के प्रधानमंत्री रहे। वे पंचशील सिद्धांत के प्रणेता, गुटनिरपेक्षता के में विश्वास रखने वाले थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपनी लखनऊ अधिवेशन 1936 में भारत सरकार अधिनियम 1935 को अस्वीकार कर दिया था। ठीक है, इस अधिवेशन को अध्यक्षता, इस अधिवेशन की जो 36 की अध्यक्षता थी वो जवाहरलाल नेहरू ने की थी। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारतीय सरकार अधिनियम 1935 को गुलामी का अधिकार और दासता का आज्ञा पत्र बताता था। क्या? गुलामी का अधिकार और दासता का आज्ञा पत्र बताते हुए कटु आलोचना की थी। ब्रिटिश शासन ने के पूरे इतिहास में वर्ष 1935 का अधिनियम सबसे लंबा चौड़ा प्रलेख था। इसमें 14 भाग 321 धाराएं, कितने? 14 भाग थे, 321 धाराएं और 10 अनुसूचियां थीं। भारत सरकार अधिनियम 1935 में अंतर्विष्ट अनुदेश प्रपत्र से इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन को वर्ष 1950 में भारत के संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व के रूप में समाविष्ट किया गया। आलोचकों ने इसे केवल पवित्र लोकोक्तियाँ कहा है। ठीक है, तो अब क्वेश्चन आंसर प्रश्न कोश देखते हैं। फर्स्ट है, रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया तो कब किया गया? सत्रह सौ तिहत्तर में, ए आंसर हो जाएगा, ठीक है। ब्रिटिश सरकार ने कंपनी में व्याप्त भ्रष्टाचार और कुप्रशासन को दूर करने के लिए सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया। इसके तहत मद्रास एवं बम्बई प्रेसिडेंसियों को कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया। बंगाल के गवर्नर को अब अंग्रेजी क्षेत्रों का गवर्नर जनरल कहा गया। बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स को बनाया गया। नेक्स्ट है, किस साल रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया? तो वही आंसर सत्रह सौ तिहत्तर, सी आंसर हो जाएगा। रेगुलेटिंग एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? तो सत्रह सौ तिहत्तर में डी आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित अधिनियमों में से प्रथम बार किसमें गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के पद हेतु प्राविधान किया गया था? तो ये रेगुलेटिंग एक्ट जो सत्रह सौ तिहत्तर है उसमें किया गया था। नेक्स्ट है, इनमें से किसके अंतर्गत भारत में सर्वोच्च, सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई? तो रेगुलेटिंग एक्ट अधिनियम जो सत्रह सौ तिहत्तर था इसी के तहत की गई थी। रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के द्वारा सर्वप्रथम कलकत्ता में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। इसमें एक मुख्य न्यायाधीश तथा छः तीन अन्य न्यायाधीशों की व्यवस्था की गई। इस सर्वोच्च न्यायालय को सामान्य न्यायालय एवं देश विधि के न्यायालय, नौ विधि के, नौसेना विधि के न्यायालय तथा धार्मिक न्यायालय के रूप में कार्य करना था, ठीक है। यह उच्चतम न्यायालय सत्रह सौ चौहत्तर में गठित किया गया और इम्पे इसके मुख्य न्यायाधीश, Chambers Lee Master, Stephen Caesar Lee Master और जॉन हाइड इसके अन्य न्यायाधीश थे। नेक्स्ट है, कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट भारत वर्ष में प्रथम बार किस अधिनियम द्वारा बनाई गई थी? तो ये सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा, तो इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, ई हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। नेक्स्ट है, ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा स्थापित उच्च न्यायालय के प्रथम न्यायाधीश कौन थे? तो इम्पे थे, एक मुख्य न्यायाधीश थे, इसके अलावा तीन अन्य न्यायाधीश थे, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत के गवर्नर जनरल को किस एक्ट के द्वारा अपनी समिति के निर्णय को अस्वीकार करने का अधिकार मिला? तो ये सत्रह सौ छियासी का एक्ट था, ठीक है, इसके तहत मिला था और मैंने ये कॉर्नवालिस के लिए बनाया गया था, ठीक है। सत्रह सौ छियासी में एक अधिनियम ब्रिटिश संसद के सम्मुख इस भावना से रखा गया ताकि कॉर्नवालिस को भारत के गवर्नर जनरल का पद स्वीकार करने के लिए मान, मना लिया जाए। वह गवर्नर जनरल तथा मुख्य सेनापति दोनों की शक्तियां लेना चाहता था। नए अधिनियम के अनुसार यह सब स्वीकार हो गया तथा उसे विशेष अवस्था में अपनी परिषद के निर्णयों को रद्द करने और अपने निर्णयों को लागू करने का अधिकार भी दे दिया गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत लॉर्ड कॉर्नवालिस को अपनी काउंसिल के फैसलों को रद्द करने का अधिकार मिला था? तो सत्रह सौ छियासी का जो एक्ट बनाया गया उसके तहत मिला था इसको अधिकार, ठीक है, बी हो जाएगा इसका आंसर।
नेक्स्ट है सत्रह सौ तिरानवे में एक विनियन द्वारा जिला कलेक्टर को उसकी न्यायिक शक्तियों से वंचित कर दिया गया और केवल संग्राहक अभिकर्ता बना दिया गया। ऐसे विनियमन का कारण क्या था? तो कारण ये था कि लॉर्ड कॉर्नवालिस ने महसूस किया कि जिला कलेक्टर की राजस्व संग्रहण की दक्षता अन्य कार्यों के बोझ ना रहने से बहुत अधिक बढ़ जाएगी। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने महसूस किया। सेकंड है कि न्यायिक शक्ति अनिवार्य रूप से यूरोपीय ऐसा नहीं था। लॉर्ड कॉर्नवालिस जिला कलेक्टर में संग्रहित इतनी विस्तृत शक्ति से सतर्क हो गया था और महसूस करता था कि एक व्यक्ति में इतनी परम शक्ति का होना अवांछनीय है, ठीक है, इसलिए इसने ये सब किया था। कॉर्नवालिस जिला कलेक्टर को अधिक शक्तिशाली नहीं बनने देना चाहता था, अतः उसने शक्ति के पृथक्करण का सिद्धांत अपनाया, ठीक है। तो ये टेन क्वेश्चन के लिए रिमेनिंग जो क्वेश्चन है वो हम लोग नेक्स्ट एक सेपरेट वीडियो बना देंगे, उसमें कर देंगे, ठीक है। आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक करिए, हमारे चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।